हेलो दोस्तों, क्रिसंफ इन्फेमय्टिक्स की एक नई वीडियो में भारत की जीत के साथ आप सभी का स्वारगत है दोस्तों भारत ने बंगला देश को साथ विकेट से हरा दिया वंडे जीम कप में यह टी मिडिया की लगातार चोथी जीत है इस जीत के साथ ही भारत ने अंत तालिका में दूसरा स्थान हासिल कर लिया है और अपनी स्थिती को मजबूत कर लिया है बंगला देश ने टोस जीत कर पहले बल्ले बाजी करते हुए आठ विकेट खोकर 256 रन बनाये थे इसके जवाब में भारत ने 41.3 ओवर में तीन विकेट खोकर 261 रन बना लिये और मैच को अपने नाम कर लिया दोस्तों भारत के लिए विराट कोहली ने छक्के के साथ मैच को खतम किया इसी छक्के के साथ उन्होंने वंडे क्रिकेट में अपना 48-वा सतक भी पुरा किया दोस्तों भारत के लिए विराट कोहली के नाबाद 103 रन बनाए शुगमन गिल ने 53 और रोहित सर्मा ने 48 रन का योगदान दिया केल राहुल भी दोस्तों 34 रन बनाकर नाबाद रहे बंगला देश के लिए मेहंदी हसन ने दो और हसन महमूद ने एक निकिट लिया भारत का अगला मैच न्यूजिलेंड के साथ है दोस्तों और दोनों ही टीमें अंतालिका में टोपर हैं और यही दोनों टीमें हैं जो अब तक अजे हैं अभी तक अपना कोई भी मैच नहीं हारी हैं दोस्तों ऐसे में 22 अक्तूबर को दोनों ही टीमों का आमना सामना होगा और जिससे यह मैच बेहद द्रोमांचक होगा। देश के प्रधायम मंतरी निरंदर मोदी ने भी टीम इडिया को जीत की बदाई दिये है और उन्होंने लिखा है एक और ऐसाधारन खेल। बंगला देश के खिलाब स्यांदार जीत पर हमें अपनी क्रिकट टीम पर गर्व है भारत देश पर गर्व है विसब कप के दोरान हमारी टीम स्यांदार फोम में है और अगले मैच के लिए हम अपने भारतिये प्लेयर्स को सुब कामना ही देते हैं ताकि वो न्यूजिलेंड को भार का मज़ा चखा सके धन्यवाद दोस्तों अ